नमस्कार, आप देख रहे हैं PG News, मैं प्रवीण आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अभी हम यूपी जौनपुर के पवारा थाना क्षेत्र के सहनी गांव में हैं और आपको बता दें कि ये अरविंद कुमार जी हैं, ये इनकी माता जी हैं। माता जी का रो रो कर बुरा हाल है, क्योंकि आपको बता दें कि जहां पर शादी विवाह की बातें होती हैं और जहां पर एक माँ का सपना होता है कि अपने बेटे की शादी करके एक सुंदर बहू लाएंगे और एक घर परिवार बसाएंगे, लेकिन ऐसे में अगर हम बात करें तो आजकल की जो बहुएं हैं वो एक दूसरे के प्रेम प्रसंग में फंसकर अपने पति को छोड़कर फरार हो जा रही हैं। अब ये एक ऐसा समाज में बहुत तेज़ी से देखने को मिल रहा है। ये मामला है जौनपुर का। ये सास जी हैं और ये, ये इनके लड़के अरविंद कुमार जी हैं, ये बहन जी है। इनकी इनकी वाइफ जो है वो छोड़कर भाग गई, किसी प्रेमी के संग फरार हो गई हैं। अब लगातार घर वाले पूरा परेशान हैं। माता जी, क्या नाम हो आपका?
सुनीता।
अच्छा सुनीता, ये बताइए कि आपकी बहू थी, घर में क्या कुछ रिएक्शन रहता था, आपके साथ कैसे रहती थी, क्या कुछ पता था कि ये ऐसे भाग जाएंगे?
नहीं सर, हमें तो पता नहीं था कैसे भाग जाएंगे ये।
हम्म।
इनको रखने के लिए अपने शादी किए थे, भागने के लिए नहीं सर।
हम्म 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 हम्म
मगर हमको मालूम नहीं कैसे इसका काम हुआ है, कैसे गई है सर।
हम्म।
हाँ
अच्छा ये बताइए कि आपके लड़के जो अरविंद कुमार जी हैं, ये कहाँ पे रहते थे?
सर, ऐसी मीट अगारा में काम करते थे, इलाहाबाद जैसे इधर उधर काम मिल जाता कर सर, इसे करते थे।
हम्म हम्म ऐसे करते थे।
हाँ हाँ सर।
अच्छा ये बताइए कि ये जो आपकी बहू थी, ये कि, इनका किसी लड़के से प्रेम प्रसंग कैसे ये सब कुछ था या कैसे पता चला मतलब?
अब ऐसे है सर, उनके पिताजी जैसे हम लोग उनसे पूछ आछ किए गांव में तो बोले, जैसे कोई लोग भी बोले कि उसकी ऐसे ऐसे हैं, उसके पिताजी बोले कि हमारे पास लेके आए हैं।
हम्म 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 हम्म
हाँ उनके पिताजी और उनकी बहन भी बताई कि वो बैग लेके हमारे गए हैं, हमारे भाई जी।
हम्म
ऐसे ऐसे पता लगे है सर।
जो लड़का लेके भागा है उसका क्या नाम है?
मुकुंद कुमार।
अच्छा, उसका नाम मुकुंद कुमार।
हाँ मुकुंद कुमार। हाँ हाँ उसके हाँ हाँ सर, आस पास का है यही।
उसका नाम मुकुंद कुमार, यहीं आपके घर के आसपास का है। हाँ, अच्छा घर पे आपके आता तो था माता जी किसी का काम वाम के बहाने आपके घर पे कभी आता होता था?
ऐसे हमारे सामने सर नहीं आते थे। हमारे माँ जी काकी ख़त्म हो गए, हम नए मायके चले गए।
हाँ हाँ।
और वो फिर एक आध मट्टी हो गई, फिर उस चले गए सर। हम उसको देखा नहीं कब वो आया कब गया सर उसके।
हाँ हाँ हाँ।
हाँ हम नहीं देख पाए उसको सर।
अच्छा।
देखे होते तो हम सबको लोग हम बताते नहीं, सब लोग के अपने घर में हम नहीं देख पाए।
हम्म। अच्छा ये बताइए कि जब आपकी बहू भागी नहीं थी घर से, क्या कुछ संबंध आपके साथ होता था? कभी झगड़ा उगड़ा या आपकी सेवा उवा करती थी कि नहीं करती?
नहीं सर, झगड़ा उगड़ा तो नहीं, प्रेम से एकदम बैठ एकदम मिल के रहती थी हम लोग से।
हम्म हम्म।
हाँ कोई कोनो रियायत नहीं कि कोई झगड़ा रगड़ा करके हम लोग से रही नहीं, ये सब बात कुछ नहीं।
भागने भागने से पहले क्या आप कभी उसको आपको देखकर ये लगा कि ये जो मेरी बहू है वो किसी लड़के के साथ भाग सकती है, कुछ ऐसा आपको लग रहा था पहले से?
ऐसे तो नहीं सर, ऐसे हमको नहीं लगा कि भाग जाएगी ऐसे, मगर हमें पता नहीं सर कैसे हो गया, हमको नहीं मालूम है सर।
हम्म हम्म।
देख लीजिए रो रो के रो रो के
यही बात है सर, हमारा इस गहना पचास हज़ार अभी सर हमारा कर्जा पड़ा है भरने के लिए अभी उसका लड़के का।
हम्म हम्म। अच्छा शादी जब हुई तो।
हाँ शादी हुई है।
हम्म हम्म।
मगर सर उस रच की नहीं सोची मेरे बारे में।
हम्म हम्म। अच्छा माता जी एक बात ये बताइए कि अगर वो बहू आती है और आपके पैर पर गिरती है कि हमसे माता जी गलती हो गई, क्या कर लेंगे, रख लेंगे या फिर छोड़ देंगे?
अब सर अब सर उसको रखेगी जहर मुझे दे देगी तो मैं क्या करूँ? मुझे नहीं चाहिए उसे बहू सर। एक बार तो हो गया, नहीं सर हमको नहीं चाहिए।
हम्म ऐसी बहू नहीं चाहिए। हम्म। अब आप देख सकते हैं समाज की क्या विडंबना है, माँ का रो रो कर बुरा हाल है। लेकिन ऐसे में हम बात करें जो पत्नियां होती हैं कैसे एक मिनट में पूरे घर को बर्बाद कर देती हैं, ये साहब आप पता नहीं, पता नहीं कर सकते हैं। बहुत सारे लोग इस वीडियो को देख रहे होंगे। ये अरविंद कुमार जी, अरविंद कुमार जी हैं जो उनके पति थे। क्या कुछ हुआ भैया, कैसे पत्नी छोड़ के भाग गए अरविंद जी?
पता नहीं सर अब कैसे भाग गया मैं तो है नहीं पता साला कैसे भाग गई साला।
हाँ।
ऐसी कोई बातें नहीं थी भागने की।
हम्म। अच्छा, आपके साथ उसका कैसा रही? हाँ माता जी बताइए ना।
जौनी दिन हम गए सर नैहर से आए, चार बजे इस समय में आए हैं।
हम्म हम्म।
इस समय में आए तो चावल बीन रही थी तो हमने उसको तीन आखिर बुलाया कि निशा निशा, मगर वो बोली नहीं मुझसे।
हम्म। निशा नाम था।
हाँ उसको बोली नहीं।
हम्म हम्म।
ये खिचड़ी लेके चले गए। हम भी बोले कि खाना बना बनाओ, हम तो भूख लगी खाने के लिए, मगर वो बनाए हमको खाना भी नहीं दिए।
हम्म हम्म। हम्म
और पता नहीं लाइन कट गई सर, पता नहीं कब वो कैसे हो गई।
हम्म।
हम तो उस घर में त्यौहार था उसे बना रहे थे, मगर सर पता नहीं कब कब हो गई, कैसे हो गई, हमको मालूम नहीं था।
हम्म हम्म। अच्छा, इसे पता नहीं। अच्छा अरविंद जी, क्या कुछ रिएक्शन रहता था आपके साथ में? क्या आपको लग रहा था कि आपकी पत्नी किसी और के साथ रिलेशनशिप में है? क्या कुछ लग रहा था ऐसा?
नहीं सर ऐसी कोई बातें नहीं सर थे हम हमको तो कोई बात नहीं बात नहीं सर ऐसी।
हाँ हाँ। हम्म हम्म।
बिल्कुल नहीं थी सर बात ऐसे।
पड़ोसी है तौन तो नहीं लगा।
हम्म हम्म।
हमारे यहाँ से आती है कि हम भी पड़ोसी है, हमको नहीं लगा।
हम्म हम्म। हाँ हाँ हाँ।
हाँ, हमको नहीं लगा कि बहू जाएगी।
अच्छा, इतना बढ़िया थी।
इतना बढ़िया कि हमारी बेटी सिलाई सीखती है, उसकी ब्लाउज सीती है, उसके साथ में रहती है, बाकी उसकी आत्मा का हाल हम लोग नहीं जाने कि जो हम पड़ोसी आसाठ में है, है।
हाँ हाँ। हाँ। हम्म हम्म। हाँ हाँ हाँ। ये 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 उनकी नंद जी हैं जो काफ़ी लंबा समय उनके साथ व्यतीत किए हैं।
इतना हमको करे करेजा में धक्का लगा के वो।
क्या कुछ कैसा लग रहा था? आपकी भाभी चली गई हैं, अभी घर में पूरा माहौल गड़बड़ है, आपकी मम्मी का रो रो कर बुरा हाल है, क्या क्या कुछ कहिएगा?
का कही का जब वो चली गई हैं तो आवई हो वो आके हाजिर हो जाए उनकर माई बाप हमारे सब जौन आरोप लगाए हैं हवाले हो जाए अपने माई बाप को जौन सब कुछ ले गए हमारे सब हाजिर कर दें बस।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। उनके माई बाप क्या आरोप क्या आरोप लगाए हैं?
उनका माई बाप आरोप लगाए हैं कि हमारे बिटिया के मारे पीटे हैं भगाए दिए हैं छेड़ छाड़ के।
छेड़छाड़ के भगाए दें के अरविंद कुमार।
हाँ अरविंद कुमार भगा दिए हैं छेड़ छाड़ के।
कोई अपने पति अपने पति पत्नी को भगाता है?
ऐसे ऐसे बोल रहे थे उसके माई उसके बाप उसके बहन सब पूरा परिवार ऐसे बोल रहे हैं कैसे भगा दिए हैं।
हाँ हाँ। हाँ।
तो अच्छा ये बताइए कि, कि जब वो घर से निकली थी क्या कुछ आपको पता था कैसे निकली कैसे नहीं?
हम लोग को पता नहीं था जब लाइट कट गई थी हम लोग आए इसके घर में देख रहे हैं वो नहीं दिखाई हम लोग सोचे कि बाहर होगी बैठी होगी कौड़ा बाहर कहीं बैठी होगी।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
जब देख लें सारे घर में देख लिए नहीं दिख रही है। हम कहे देखो आरी बगल सब खेत कियारी सब कुछ सारे कहते देख लिया लेकिन कहीं नहीं दिख रही है।
हम्म हम्म
तब जब हमारी मम्मी वहाँ पर गई बाहर गई देखने पूछने के लिए कि हमारी हेर बहू आई क्या कोई देखा है तो उसकी बहन बोल रही थी कि हमने नहीं देखा है हमारा भाई कल से अपना कपड़ा सब कुछ पैक करके जा रहा था।
हम्म हम्म
हम पूछे उसके अपने भाई से कहाँ का कह रहे कहा कि तुमसे क्या मतलब हम चाहे जहाँ जाए चाहे जहाँ आई।
हम्म हम्म।
उसकी बहन बोल रही थी।
अच्छा आपकी भाभी थी आपके साथ में रहती थी आ, कितना दिन पहले शादी हुई थी?
उनका तो दूसरा साल हो ही
हम्म हम्म?
अभी है
अच्छा।
डेढ़ साल हो ये जून आ जाए दो साल हो जाए उनका शादी भय।
अच्छा दो साल हो गया यही जून जब आएगा यही दो साल में वो भाग जाती हैं।
हाँ हाँ ये जून आएगा तो हाँ।
हम्म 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 दो साल। आपको बता दें कि ये उनकी नंद जी हैं जो लगातार साथ में रहती थी और कहीं ना कहीं बता रही हैं। अच्छा क्या कुछ लगता था कि किसी से प्रेम प्रसंग कैसे?
नहीं ऐसा तो कोई कुछ नहीं लग रहा था हम लोग को।
हम्म। हाँ हाँ। हम्म।
ऐसे में कुछ नहीं सब साथ में रहती से हंसती थी बोलती थी सब ऐसा थोड़ी ना जानते थे कि ऐसे कर रही है सब।
हम्म।
नहीं क्या हम लोग ऐसे बैठते चुपचाप उसके मायके पहुँचा देते ना।
हम्म हम्म हम्म।
ऐसा कोई लग रहा था।
अरविंद जी क्या कहिएगा? क्या का हाँ क्या क्या?
माता जी बोल रहे हैं।
अभी वो लोग बोल रहे हैं जिसका लड़का है कह रहे हैं कि अभी बहू भी भगाए हैं अब तुम्हारी बेटी भी भगाएँगे।
हाँ बेटी के ऊपर।
हाँ वो कह रहे हैं वो लोग कह रहे हैं उसका उसके जिनका परिवार है उतना बोल रहे हैं सर ये कह रहे हैं कभी बहू भागी बेटी भी भगाएँगे तुम्हारा।
हाँ। हम्म हम्म हम्म। ऐसा कह रहे हैं।
हाँ ऐसे कह रहे हैं सर वो लोग।
हाँ बेटी को बेटी बेटी को बेटी से पहले आके वो बतिया तो लें एक मिनट।
हम लोग कैसे रहें कैसे जिए।
बेटी हमें लगता है कि बेटी उनको ऐसा जवाब देगी कि उनको खुद समझ में आ जाएगा। क्या लगता है आप आप अपनी बेटी को पाली हैं पंद्रह सोलह साल सत्रह साल अपनी नज़रों के सामने आपके आपको अपने बेटी के ऊपर विश्वास है कि नहीं?
हाँ सर हमारे बेटी को है।
विश्वास है लगता है आपको वो भाग जाएगी?
मगर वो लोग ऐसे बोल रहे हैं सर मैं
हम्म हम्म ऐसा बोलते हैं।
हाँ।
हम्म अच्छा शासन प्रशासन से क्या कहना चाहेंगी? आपके अरविंद जी गए थे जी वहाँ पर जिला जिला अधिकारी से मिलने के लिए एसपी से मिलने के लिए शासन से क्या गुहार लगाना चाहेंगे? शासन से क्या कहेंगे? शासन से क्या कहेंगे?
हम सब तो यही कहे थे कि लिया के हाजिर करो तो अंदर जब पुलिस आई थी तो बोल रहे हैं जब कहीं मिलेंगे तो हाजिर करेंगे।
हम्म हम्म हम्म
यही बोल रहे हैं पुलिस। कहीं कहीं हवा में उड़ रही है क्या जो हम ले आकर हाजिर कर जब मिलेगी जब जानेंगे सुनेंगे तब हाजिर होगी तब हाँ ऐसी पुलिस एक आई हाँ ऐसी बोल रही थी।
हम्म। यूपी पुलिस ऐसे बोल रही थी हाँ कि हवा में उड़ रही है।
अभी उस दिन पुलिस एक आई थी हम लोग बोले कि सर कुछ पता चला तो बोल रही थी कि अभी कुछ पता नहीं चला तुम भी हेरो हम भी हेरें।
हम्म हाँ पुलिस कह रही तुम भी हेरो हम भी हेरे।
ऐसे बोल रहे थे। ऐसे बोल रहे थे पुलिस।
हाँ हाँ।
तो ये देख सकते हैं योगी जी का शासन है जहां पर शासन प्रशासन को सख्त बताया जाता है, लेकिन घर पर आती है, कहती है कि तुम भी हेरो और हम भी हेरे आए।
हाँ जब कहीं पता चलेगा तब ले आकर देंगे, तब तुम लोग आना, ऐसे बोल रहे हैं।
हाँ। हम्म हम्म हम्म। अच्छा, गांव में आसपास में क्या माहौल होगा? क्या नाम हुआ आपका?
हमारा नाम सुमन है।
सुमन, गांव के आसपास के लोग क्या बोल रहे हैं इस मामले को लेके?
क्या बोल रहे हैं? बोल रहे हैं सब बोल रहे हैं तुम्हारी बहू हरामी है, तुम्हारी बहू हरामी, तुम्हारी बहू नहीं जाती तो क्यों लड़का जाता?
हाँ। हम्म हम्म हम्म।
और जो जिसके जिसका बेटा भागा वो बोल रहे हैं कि हमारा बेटा लेकर आए, क्या करोगे, जो करना तुम लोग कर लीजिए।
हम्म
सब लोग यही बोल रहे हैं।
हाँ वो
उसका पूरा परिवार जो काकी माई है, सब भाई भौजाई सब लोग यही बोल रहे हैं और ऊपर से झगड़ा भी दे रहे हैं।
हम्म। हम्म, आप किसको दोषी मानती हैं? आप लड़के को दोषी मानती हैं या अपने भाभी को दोषी मानती हैं?
हम तो मानते हैं दोनों दोषी हैं, दोषी दोषी ने दोनों आके हाजिर हो जाएंगे।
दोनों दोषी हैं ना? हम्म
जो उनको माई बाप आरोप लगाए हैं हमारे लोग ऊपर, अपना बेटी ले लिया और जितना हमारा गहना पैसा सब ले सब दे दीजिए बस।
हम्म। सब दे दीजिए। अरविंद जी जरा इधर आइए ना।
हाँ यही हमारा सब।
आ, क्या कर क्या कहिएगा जब अगर वो आपकी वाइफ मान लीजिए पुलिस पकड़ कर लाती है, पूरे समाज में ले आती है, यहाँ पर अगर कहा जाए कि अगर वो आपकी वाइफ गलती मानती है कि हमको रख लीजिए, हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई, तो क्या करेंगे आप?
नहीं सर मैं तो नहीं रखूँगा सर उसको अभी।
हाँ, अब उसको डिवोर्स दे देंगे, दूसरी शादी करेंगे आप?
डिवोर्स दे दूँगा सर उसको। जी सर। जी सर शादी कर लेंगे हम।
हम्म हम्म। अभी कोई बच्चे उच्चे नहीं थे आपके?
नहीं सर बच्चे नहीं थे अभी सर।
हाँ हाँ, अभी बच्चे उच्चे नहीं थे, इसीलिए वो फरार हो गई ना।
अब क्या पता सर किस लिए फरार हो गया सर।
हम्म हम्म। अच्छा, डेढ़ साल में कितने कितने दिन आप घर पे थे पत्नी जी के साथ में और कितने दिन बाहर थे, मुंबई, दिल्ली, कलकत्ता?
मैं तो सर यहीं पे था सर घर घर पे था सर।
हम्म हम्म
सिर्फ ती, तीन महीने के लिए सर गाँव बाहर गया था बस तीन महीने के लिए गाँव गए बाहर गया था बाकी यहाँ यहीं पे थे घर पे थे।
हम्म हम्म। अच्छा, आप हमेशा घर पे ही रहते थे, तब भी छोड़ के चली गई।
हाँ तभी छोड़ चले गए।
हम्म हम्म। अब अगर वो आती हैं तो आप रखेंगे नहीं?
नहीं सर मैं तो नहीं रखूँगा सर उसको।
हम्म हम्म हम्म। क्या कहना चाहेंगे माता जी, लास्ट में क्या कहना चाहेंगे?
कैसे रखब सर उन्हें, कैसे रखब?
न रखबो। हम्म हम्म।
अब रखब सर ये तो भाग के गए। यही मेरा कहना है कि हमारा फैसला कर ले सर। हाँ कर सर हाँ सर।
फैसला कर लिया जाए। अच्छा सुमन क्या कह रहे हैं लड़की के पिता उता जी क्या कह रहे हैं?
लड़की के पिता बोल रहे हैं कि हमारे पास आया था, हमने मार के भगा दिया, उन लोग कोर्ट मैरिज से शादी कर लिए हैं, अब जब हम मिलेंगे तब लेकर आएंगे, वो लोग यही बोल रहे हैं।
हम्म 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 हम्म।
और जो करना हो कर लीजिए।
लड़के लड़के के पिता ऐसे बोल रहे हैं।
हाँ लड़के के पिता ऐसा बोल रहा है,
हम्म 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 हम्म।
पूरा परिवार ऐसे उसका बोल रहा है। और जो लोग परिवार उसके काका माई सब लोग सब लोग से झगड़ा कर रहे थे, ये सब ऐसे बोल रहे हैं।
अच्छा, तमाम प्रकार की गाली गलौज कर रहे हैं।
हाँ बहुत गाली दे रहे हैं उसको पूरा परिवार मिलकर।
तो आप ये देख सकते हैं एक परिवार है अब टूटता हुआ नजर आ रहा है। ऐसे में अगर हम बात करें अरविंद कुमार की पत्नी जो हैं वो किसी प्रेमी के साथ फरार हो गई हैं और ये माता जी हैं, लगातार इनका रो रो कर बुरा हाल है और अपनी आवाज़ जो है वो लगातार मीडिया में दे रही हैं, कहीं न कहीं कि समाज में एक पॉजिटिव संदेश जाए कि भैया अगर किसी की पत्नी अगर मोबाइल वोबाइल में ज़्यादा बिजी हैं तो उस पर ज़्यादा ध्यान दिया जाए, क्योंकि आजकल जो महिलाएं हैं वो मोबाइल में व्यस्तता होने के कारण प्रेम प्रसंग में फ़ोन, फेसबुक और यूट्यूब, फे-, अगर हम बात करें फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम से लोगों को प्यार हो जाता है और प्यार होने के बाद अपने पति को छोड़कर एक दूसरे के दूसरे के साथ फरार हो जाती हैं। ये उनको नहीं पता होता है कि अगर वो पति उनको छोड़ देगा तो वो कहाँ जाएंगे, किस रास्ते पे जाएंगे। क्या माता जी सही है कि नहीं? हाँ सही है ना?
सर सही है। हाँ।
तब कहाँ जाएंगी वो अगर छोड़ देंगे तो?
अब वो जाने कहाँ जाएँगे।
अगर वो उसको छोड़ देगा जो लेके गया आपके बहू, अगर आपके घर पे आके डेरा डाल देगी तो क्या करेंगी आप?
हम लोग नहीं रखेंगे उसको, नहीं रखेंगे, नहीं रखेंगे।
हाँ नहीं रखेंगे। वो आके यहाँ धरना प्रदर्शन दे दे, बैठ जाए तब
कर दे उसके मायके पहुँचा देंगे, लेकिन हम लोग कभी नहीं रखेंगे उसको, नहीं रखेंगे।
अब उसको नहीं रखेंगे। साफ साफ घर वालों का कहना है कि अब वो चाहे जो करे और चाहे जैसा करे, लेकिन अब उसको हम अपने घर पर नहीं रखेंगे। फिलहाल इस वीडियो पर आप क्या सोचते हैं? तमाम दर्शक इस वीडियो को देख रहे होंगे, तमाम जगहों से देख रहे होंगे, इस वीडियो पर आप क्या सोचते हैं कमेंट राय में अपनी राय जरूर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं फिर से एक नेक्स्ट वीडियो में और एक नई खबर के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।